अगर हम लोग बात करें किसी रोबोटिक एप्लीकेशन की, फॉर एग्जांपल जैसे कि एक रोबोट है और ये चाहता है कि इस बॉल को ही पिक करे, ठीक है। इस तरीके का एप्लीकेशन बहुत कॉमन है, आपने देखा होगा नेट पे बहुत सारे ऐसे वीडियो वायरल होते हैं। तो इस पर्टिकुलर एप्लीकेशन के लिए हमें एक बहुत ही प्रिसाइज कंट्रोल चाहिए। या फिर एक और एग्जांपल ले लेते हैं कि मान लेते हैं मैं चाहता हूँ कि मेरा जो एक रोबोटिक आर्म है वो इस पर्टिकुलर एक टॉय को यहाँ से उठा के एक पर्टिकुलर एग्जैक्ट पोजीशन में प्लेस करे या थोड़ा आगे पीछे करके प्लेस करे। तो इन सब चीज़ों के लिए अगेन हमें एक बहुत ही प्रिसाइज कंट्रोल की ज़रूरत है। हम चाहते हैं कि बिल्कुल एग्जैक्ट पॉइंट से हम उसे उठाएं और एग्जैक्ट पॉइंट पे प्लेस करें, यानी कि इनके बीच में कोई ऐसा डिफरेंस नहीं होना चाहिए। क्योंकि अगर फॉर एग्जांपल अगर मैं चाहता हूँ इस बॉल को उठाना, तो फिर रोबोट के लिए, आर्म के लिए ज़रूरी है कि वो बहुत ही प्रिसाइजली उठाए, क्योंकि एक सर्टेन डायमीटर की बॉल है, अगर उससे ज़्यादा प्रेशर लगेगा आर्म पे तो बॉल टूट जाएगी, उससे कम लगाओगे तो ग्रिप नहीं बनेगी। तो ये सारी चीज़ें ना, अगर हम ऐसा करने के लिए मोटर की बात करें तो मेरे पास एक डीसी मोटर है, कन्वेंशनल मोटर की अगर बात कर लें, या फिर कन्वेंशनल एसी मोटर है। अब ये दोनों ही मोटर इन सब एप्लीकेशन के लिए फेल हो जाती हैं। रीज़न क्या है? रीज़न ये है कि ये सारी मोटर जो होती है कंटिन्यूस एप्लीकेशन की हैं और इनके अंदर प्रिसीजन की बहुत ज़्यादा कमी होती है। यानी कि तुम चाहो कि मोटर स्टार्ट हो और ए पे स्टार्ट हो और बी पॉइंट तक जाए और वहाँ रुक जाए, तो ऐसा नहीं हो पाएगा क्योंकि इनर्शिया होता है और बहुत सारे फैक्टर होते हैं। तो अब फिर क्या करा जाए? तो इन चीज़ों के यानी कि ऐसे पर्टिकुलर एप्लीकेशन में ये दोनों मोटर जो होंगी वो कंप्लीटली फेल हो जाएंगी और इस चीज़ का जो सॉल्यूशन है वो हमारा देता है Servo Motor. तो यहाँ से जन्म होता है Servo Motors का। यहाँ पे इंजीनियर्स ने सोचा कि हमें एक Servo Motors बनानी चाहिए और इसीलिए इस लेक्चर के अंदर हम लोग बात करेंगे Servo Motors की। तो I hope आपको समझ में आया होगा कि Servo Motors पिक्चर में क्यों आई, यानी कि जब भी आपको प्रिसाइज कंट्रोल की ज़रूरत होगी तो ऐसी चीज़ों के लिए हमें ज़रूरत पड़ती है Servo Motors की। नाउ शुरू करते हैं, इसके बारे में जानते हैं, बहुत डिटेल में सीखेंगे इस लेक्चर में। सबसे पहले Servo Motors क्या होती हैं? तो Servo Motor जो होती है ऐसी मोटर होती है जो कि रोटेट कर सकती है ग्रेट प्रिसीजन एंड कंट्रोल के साथ। बड़ा इंपॉर्टेंट है ये वर्ड, इंपॉर्टेंट रखना, ग्रेट प्रिसीजन, यानी कि बहुत ही प्रिसाइज मूवमेंट। हम चाहते हैं सर्टेन एमएम का मूवमेंट हो, सर्टेन एंगल का, और कंट्रोल के साथ, यानी कि प्रॉपर कंट्रोल के साथ हम चाहते हैं। यानी जब भी हम प्रिसीजन और कंट्रोल की बात करेंगे तो वहां पे Servo Motor पिक्चर में आ जाएगी। ठीक है, समझ में आ रहा है ना। यहाँ पे अगर बड़ा इंटरेस्टिंग चीज आ जाती है, सर्वो का मतलब क्या होता है? तो सर्वो का मतलब होता है ये जो सर्वो है ये स्लेव के वर्ड से लिया गया है। ठीक है, तो सर्वो वर्ड जो है वो बेसिकली ड्राइव हुआ है फ्रॉम द स्लेव. स्लेव का मतलब क्या होता है आप जानते हैं, स्लेव का मतलब होता है नौकर, यानी कि ऐसी मोटर जो नौकर की तरह वर्क करे, यानी कि इन द सेंस कि Servo Motor कौन सी होंगी, ऐस इस तरीके से डिजाइन करी जाती हैं ताकि वो ऑपरेट कर सकते हैं एग्जैक्टली एज कमांडेड। ना नौकर क्या होता है भाई, अगर हम कोई स्लेव की बात करते हैं तो हम कहते हैं कि भाई हमने उसे पर्टिकुलर कमांड दी कि जाओ ये रख के आओ, और वो वो काम को रख के आ जाए। तो जब इतना प्रिसाइज मूवमेंट हमारा जब हम देखते हैं, यानी कि जब जब कोई इंसान ऐसा करता है हम उसे स्लेव कहते हैं। उसी तरीके से अगर कोई मोटर ऐसी है जिसको मैं कहूँ कि ठीक है पॉइंट ए से स्टार्ट हो पॉइंट बी तक जाना और फिर रुक जाना, तो ऐसा मोटर जब परफॉर्म करती है तो हम उसे कह देते हैं Servo Motor.
यानी कि स्लेव मोटर। क्यों? क्योंकि वो हमारी कमांड को एग्जैक्टली फॉलो कर रही है। क्लियर हो गया यहाँ पे। तो आई होप थोड़ा थोड़ा फील आ रहा होगा क्या होता है। For accuracy and precision servo motors are controlled by servo mechanism. Now ये अभी मैंने आपको बताया कि भाई ये मोटर बहुत एक्यूरेट होती हैं, बहुत प्रिसाइज होती हैं और इनका कंट्रोलिंग बहुत अच्छी होती है। तो ये सब कैसे पॉसिबल हो पाता है? तो ये सब पॉसिबल हो पाता है servomechanism के थ्रू। इसके बारे में जानेंगे हम लोग, बड़ा डिटेल में सीखेंगे, ठीक है। तो servomechanism जो है ये वो मैकेनिज्म है जो servo motors को servo motor बनाता है। यानी कि नॉर्मल मोटर को servo motor अगर आपको कन्वर्ट करना है तो उसके लिए आपको ज़रूरत पड़ेगी servomechanism की। आइयो भी समझ में आ रही होगी। तो सर्वो का मतलब हमने सीख लिया, हमने ये सीखा कि servo motor में क्या खास है और कैसे ऐसा कर सकते हैं। ना अगर हम कंपेयर कर देते हैं, बड़ा इंपॉर्टेंट कंपैरिजन है कन्वेंशनल और servo motor का कि आखिर अंतर क्या है। तो सबसे पहले कन्वेंशनल मोटर की बात कर लेते हैं। कन्वेंशनल डीसी मोटर, तो ये इस तरीके की मार्केट से खरीद के लाओगे, नई नवेली ये डीसी मोटर आपको मिलेगी, इसमें ये शाफ्ट होगी और दो वायर निकले होंगे, बस इतना ही कुछ। लेकिन अगर हम लोग servo motor की बात करते हैं तो ये जो जो मार्केट से सिंगल मोटर खरीद के लाए हो ना, ये देखो, ये बस इतने से में रह के सिमट के रह गई। So this is your DC motor. जो हम कन्वेंशनल मोटर की बात करते हैं वो कन्वेंशनल मोटर डीसी मोटर यहाँ पे हमने प्लेस कर दी। इसके बाद बहुत सारी चीज़ें और ऐड होती हैं servo motor के अंदर। सबसे पहले क्या चीज़ ऐड होती है? कंट्रोल सर्किट, यानी कि एक हमें कंट्रोल सर्किट, इस तरीके कंट्रोल सर्किट आपको मिल जाएगा अगर आप servo motor मार्केट से खरीद के लाओ और उसे खोल के देखो, ठीक है, उसे तोड़ दो या कैसे भी करके खोल के देखोगे तो ऐसा कुछ दिखेगा। कंट्रोल सर्किट, मल्टीपल वायर का इस्तेमाल होता है। देखो यहाँ पे कितने दो वायर है, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव, लेकिन यहाँ पे तुम्हें तीन वायर यानी कि मल्टीपल वायर देखने को मिलेंगे। पोजिशनल सेंसर्स, इनका इस्तेमाल क्या होता है? इनका इस्तेमाल हम लोग करते हैं servomechanism में, जो कि आगे सीखेंगे, परेशान नहीं हो, ठीक है। तो positional sensor, okay now this is the shaft. देखो ये एक शाफ्ट है, यानी कि ये जो शाफ्ट तुम देख रहे हो ना, सिंपल सी servomechanism यानी कि servo motor की जो शाफ्ट होती है वो इस तरीके की गियर के फॉर्म में होती है। नॉर्मल शाफ्ट का इस्तेमाल हम लोग नहीं करते। So this is your shaft of servo motor. Now अब ये इतने सारे जो देख रहे हो ना, इतने सारे पहिए लगे हुए हैं, ये सारे क्या है? गियर असेंबली कहलाती है, gear assembly. Now gear assembly की खास बात क्या होती है, कह सकते हो गियर ट्रेन भी कई लोग इसे कहते हैं। नाउ इसका क्या खास बात होती है, तो भैया गियर ट्रेन जो होती है उनके अंदर छोटे बड़े छोटे बड़े गियर का इस्तेमाल करके हम लोग क्या करते हैं, हाई स्पीड को कन्वर्ट कर देते हैं लो टॉर्क मोटर में। क्लियर हो गया यहाँ पे, यानी कि इन गियर का इस्तेमाल करके हम लोग high speed low torque motor को कन्वर्ट करते हैं low speed high torque motor में। सॉरी मैं पीछे उल्टा बोल गया था, तो आई होप समझ में आ रहा होगा। ये बड़ा इंपॉर्टेंट एक बात है जो आपको याद रखनी चाहिए कि गियर असेंबली का क्या काम है। तो गियर असेंबली क्या करती है, कन्वर्ट करती है high speed low torque motor को। बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ है, मैं अभी पीछे थोड़ा सा फंबल कर गया था, इसमें मिला गया था, याद रखना। High speed low torque motor को, यानी कि एक ऐसी मोटर, देखो कन्वेंशनल मोटर की अगर हम बात करें तो इसकी क्या खास बात होती है, इसकी जो अगर ये मोटर जो होगी कन्वेंशनल मोटर, ये क्या होगा, बहुत तेज चल रही होगी, हाई स्पीड होगी, और टॉर्क थोड़ा कम बना रही होगी, ठीक है। तो ये क्या करेगी, टॉर्क कम बना रही होगी और तेजी से घूम रही होगी ना। इसी को हमें अगर हम चाहते हैं कि कोई मोटर से हम प्रिसाइज कंट्रोलिंग करवा पाएँ तो उसके लिए टॉर्क बहुत ज़्यादा चाहिए और स्पीड उसकी बहुत कम चाहिए, क्योंकि अगर वो बहुत तेज दौड़ रही है तो भाई अगर तुम कहोगे ए से बी पे जाकर रुक जाओ तो बी पे रुकेगी नहीं। तो इसीलिए हम क्या चाहते हैं, हम ये चाहते हैं कि कन्वेंशनल मोटर को स्पीड कम हो और टॉर्क ज़्यादा हो। तो ऐसा करने के लिए हम इस गियर असेंबली का इस्तेमाल करते हैं। ये जो बड़े बड़े गियर हैं और ये छोटे छोटे इनके बीच में जो लगे हुए हैं, इन सब का अरेंजमेंट हम लोग इस तरीके से प्रिसाइजली सेट करते हैं कि जो डीसी मोटर है, जो हाई स्पीड और लो टॉर्क की जो कन्वेंशनल मोटर है वो किस में कन्वर्ट हो जाए, लो स्पीड हाई टॉर्क की मोटर में कन्वर्ट हो जाए। So this is the basic difference. And now finally आता है यहाँ पे Servo Motor केस। इसमें क्या होता है, ये जो ब्लैक कलर का देख रहे हो इसके ऊपर हम लोग इस पूरे अरेंजमेंट को, असेंबली को हम लोग उस केस से ढक देते हैं। क्लियर हो गया। So this is servo motor case. Now अगर हम बात कर लेते हैं कन्वेंशनल वर्सेस Servo Motor में वर्किंग की, यानी कि उनके कुछ फीचर्स की बात कर लेते हैं, तो सबसे पहले कुछ खास फीचर्स। सबसे पहले जो Servo Motor होती है, possible to change direction of rotation quickly. देखो यही सबसे खास बात, यानी Servo Motor को एक ऐसी चीज जो Servo Motor बनाती है वो है उसकी ये फीचर कि वो कभी भी, यानी कि हम उसकी डायरेक्शन को कभी भी चेंज कर सकते हैं और क्विकली चेंज कर सकते हैं। जबकि अगर डीसी मोटर की बात करो, तुम उसको अगर चला रहे हो और बंद करने की कोशिश करोगे तो पहले तुम्हें उसको रोकना पड़ेगा, जब वो पहले रुकेगी देन वापस अपोजिट डायरेक्शन में रोटेट करेगी। Servo Motor में क्या है, तुरंत तुमने बटन, तुमने सिग्नल चेंज करा या जो सिग्नल दे रहे हो उसको चेंज करोगे और तुरंत ही मोटर जो होगी अपोजिट डायरेक्शन में रोटेट करना स्टार्ट कर देगी। दूसरा बड़ा इंपॉर्टेंट चीज, इंस्टेंटली एक्सलेट और रिटार्ड, यानी कि एकदम से एक्सलेट और रिटार्ड हो जाती है। जैसा मैंने समझाया, एकदम से एक्सलेट हो जाएगी, एकदम से रिटार्ड हो जाएगी, जो कि कन्वेंशनल मोटर में पॉसिबल नहीं है। नाउ बड़ा important, capable of generating high torque at all speed, यानी कि किसी भी टॉर्क, किसी भी स्पीड पे तुम क्यों ना मोटर चल रही हो, टॉर्क तगड़ा बना के देगी। और इसी के लिए हमने अभी पीछे देखा था एक बड़ा सा गियर असेंबली यूज करी, काफ़ी सारे वो गियर वाले गोल गोल पहिए पीछे देखे थे, तो एक बड़ी गियर असेंबली का इस्तेमाल करा गया है इस काम को अंजाम देने के लिए कि हाई टॉर्क किसी भी स्पीड पे हमें मिल सके। And last, can hold the position for large intervals, बड़ा इंपॉर्टेंट है ये। मतलब अगर आप चाहते हो फॉर एग्जांपल Servo Motor, जैसे मैंने आपको याद होगा इसी तरीके की कुछ कुछ खास बातें स्टेपर मोटर से काफ़ी मिलती हैं। इसके ऊपर मैं एक लेक्चर सेपरेट बनाऊंगा जिसमें स्टेपर वर्सेस Servo Motor बड़ा इंपॉर्टेंट होगा और बहुत डिटेल इंसाइट सीखने को मिलेगा वहाँ पे, वो भी हम चर्चा करेंगे। खैर, तो बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट कि can hold the position for large intervals. For example again तुम्हें मिसाइल दागनी है, तुमने मिसाइल मार करके रखी हुई है, तो आप क्या चाहोगे, जैसे तुम्हें मिसाइल है तो एक पर्टिकुलर एंगल पे इस मिसाइल को 30 डिग्री पे आपने सेट करके रखा है, तो तुम क्या चाहोगे 30 डिग्री होल्ड रहे जब तक लड़ाई चल रही है। मान लो तो कि रात में 2 बजे फायर करनी पड़ गई, तो अब तुम्हें क्या होगा, तुरंत फायर करनी होगी, तो इस एंगल को तुम ये चाहोगे कि जो तुम्हारी मोटर है वो इस मिसाइल को होल्ड करके रखे एक पर्टिकुलर एंगल पे। तो इसीलिए इस काम के लिए Servo Motor बेस्ट है। इनके अंदर क्या क्वालिटी होती है कि पोजीशन को होल्ड कर सकती हैं बड़ा ही लंबे समय तक के लिए, लार्ज इंटरवल के लिए। ओके, नाउ अब हम बात कर लेते हैं रेटिंग की। नाउ ये अभी तक हमने चर्चा करी कि Servo Motor और कन्वेंशनल में क्या अंतर है। अब बात करेंगे Servo Motor के अंदर की चीज़ों की, जैसे कि रेटिंग। मार्केट से खरीद के लाओगे तो Servo Motor किस बेसिस पे खरीदोगे, ठीक है।
ओके, तो भाई इनकी जो रेटिंग होती है वो केजी पर सेंटीमीटर में रेटिंग होती है। और ये बहुत अजीब रेटिंग है यार, केजी पर सेंटीमीटर, इसका क्या मतलब है? तो पहले समझ लेते हैं किस तरीके की होगी। तो जैसे तीन केजी पर सेंटीमीटर की Servo Motor मिल जाएगी, छः केजी पर सेंटीमीटर की, बारह केजी पर सेंटीमीटर की। बहुत अजीब है यार, केजी पर सेंटीमीटर का क्या मतलब, तो इसको जरा समझते हैं। तो this KG per centimetre tells you how much weight your servo motor can lift. बड़ा इंपॉर्टेंट चीज, ये ये बताता है, केजी बता रहा है कितना वेट Servo Motor होल्ड कर सकती है, और सेंटीमीटर बता रहा है कितनी दूर पर, कितनी दूर पर, यानी कि कितना वजन और कितनी दूर पर Servo Motor जो होती है वो लिफ्ट कर सकती है। समझ में आ रहा है? तो यहां से ये चीज समझ में आ गई, रेटिंग का क्या मतलब हुआ ना। अब जरा देख के बता सकते हो, सिक्स केजी पर सेंटीमीटर यहाँ बनाया हुआ है। सिक्स केजी पर सेंटीमीटर का मतलब है छह किलो का वजन एक सेंटीमीटर पर सेंटीमीटर मतलब एक सेंटीमीटर। तो एक सेंटीमीटर पे अगर छह किलो का वजन लटका दोगे तो ये Servo Motor ईजिली हैंडल कर देगी, इसके अंदर स्लिपिंग नहीं होगी, पोजीशन होल्ड कर सकती है लंबे समय तक के लिए। क्लियर हो रहा है यहाँ पे? अब बड़ा इंपॉर्टेंट चीज है, ये समझ में आ गया होगा। तो देखो सिक्स केजी का क्या मतलब हुआ, सिक्स केजी का मतलब हुआ कि जो तुम्हारी Servo Motor है वो लिफ्ट कर सकती छह केजी तक का वेट एक सेंटीमीटर पे जो सस्पेंडेड है मोटर की शाफ्ट पे। नाउ अच्छा, एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, अच्छा एक सेंटीमीटर पे है, अगर मैं इसका सेंटीमीटर बढ़ा दूं तो, तो यानी कि भाई अगर तुम एक सेंटीमीटर से ज़्यादा दूर ले जाओगे तो भाई वेट को कैरी करने की कैपेबिलिटी भी कम हो जाएगी। यहाँ पे लिखा हुआ है greater the distance lesser the weight carrying capacity. I hope समझ में आ रहा होगा। तो जितना ज़्यादा तुम डिस्टेंस पे ले जाओगे उतना कम इसकी वेट कैरिंग कैपेसिटी कम होती चली जाएगी। इतनी चीज़ एकदम क्लियर हो रही होगी, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। I hope यहाँ तक सबको समझ में आ रहा होगा। क्लियर हो गया यहाँ पे। सो, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, यानी कि अगर तुम मार्केट से मोटर लेने जा रहे हो Servo Motor, तो उसकी रेटिंग तुम्हें ऐसी मिलेगी छः केजी पर सेंटीमीटर। तो यहाँ पे कुछ दुख मत मनाना कि ऐसा क्यों हो रहा है, मतलब समझ में आना चाहिए। अगर आप ये वीडियो देख के गए होगे तो वहाँ पे दुकान वाले को भी समझा सकते हो कि हाँ भैया इसका ये मतलब है। <clears throat> तो एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे, उसको मिस नहीं करना कि जितनी ज़्यादा दूरी पे तुम वेट को लटकाओगे उतना कम वेट पॉसिबल हो पाएगा Servo Motor से लटकाना। यानी कि जितनी दूर का वेट तुम लटकाने की कोशिश करोगे उतना कम वेट Servo Motor तुम्हारी हेल्प कर पाएगी। जितना पास लटकाओगे उतना ईजिली, उतना ज़्यादा वेट वो मोटर लटका सकती है। इसका रीज़न टॉर्क में छुपा हुआ है। देखते हैं कितने लोग को ये समझ में आ गया। अगर नहीं समझ में आया तो रीज़न नी, नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करो यार कि हमें सर चाहिए कि ये क्यों ऐसा है, क्यों डिस्टेंस बढ़ने पे वेट कैरिंग कैपेसिटी कम हो जा रही है। अगर आप लोग इसका आंसर नहीं निकाल पा रहे हो तो नीचे डालना, मैं फिर उसके लिए एक सेपरेट वीडियो बना के समझाऊंगा। आगे चलते हैं ना। अगर हम बात करते हैं wiring codes of servo motor की, तो Servo Motor के wiring कोड्स कैसे होते हैं जरा उनको सीख लेते हैं। तो सबसे पहले देखो दो तरीके के मार्केट में तुम्हें Servo Motor मिलेगी। एक तो ये मिलेगी, इसके अंदर क्या होगा, ये तीन तरह कलर के वायर तुम्हें देखने को मिलेंगे। यहाँ पे कौन कौन से वायर हैं भाई, एक ब्राउन है, एक रेड है और एक ऑरेंज है, ठीक है। तो यहाँ पे इसका मतलब समझ लो, ब्राउन को ब्लैक भी कई बार कई जगहों पे ब्लैक कलर का वायर भी इस्तेमाल हो सकता है। यहाँ पे मैंने ब्राउन यूज़ करा है, ठीक है। तो यहाँ पे जो रेड कलर का वायर देख रहे हो ना, इसका काम क्या है, ये है सप्लाई से कनेक्ट होगा, ठीक है। तो पॉजिटिव हो गया।
जो ब्लैक कलर का वायर है वो निगेटिव या फिर हम कह सकते हैं ग्राउंड से कनेक्ट होगा, और जो ऑरेंज कलर का वायर है इसका काम होगा सिग्नल को कैरी करना, यानी कि जो हमने बताया ना Servo Motor servomechanism पे चलती है, तो एक सिग्नल को जो सिग्नल हम देंगे, यानी कि जो भी प्रोग्रामिंग करके सिग्नल दोगे वो इस ऑरेंज वायर से जाएगा। क्लियर हो रहा है? यहाँ पे मार्केट में बहुत तरीके की Servo Motor आती हैं, तो मैं यहाँ पे सारा कवर कर दे रहा हूँ। क्लियर हो रहा है? तो अगर आप मान के चलते हैं भाई तुम मार्केट में गए, तुमने कहा सर ने बताया था ऑरेंज, ब्राउन और रेड मिलेंगे, लेकिन यहाँ तो ब्लू भी है, तो ये क्या मतलब हुआ? तो इसके लिए मैंने तुम्हें ये पिक्चर डाल दी है, इसके अंदर सारे तरीके की मार्केट में जितने भी कंपनी की Servo Motor उपलब्ध हैं उन सब के लगभग ऐसे वायर होते हैं। एस का मतलब हो गया, एस का मतलब है सिग्नल, सिग्नल मतलब यानी कि जो भी तुम पीडब्ल्यूएम कंट्रोलर का इस्तेमाल कर रहे हो Servo Motor को चलाने के लिए, माइक्रो कंट्रोलर जो भी हाई फाई टेक्निक का इस्तेमाल कर रहे हो, प्रोग्रामिंग कर रहे हो, वहाँ से जो सिग्नल आएगा ना उसके लिए जो हम लोग लाइट कलर का वायर ले लेते हैं, जैसे ब्लू कलर ले लिया है लास्ट वाले में, मिड वाले में देखो ऑरेंज कलर का या येलो कलर जो भी तुम्हें दिख रहा है वो ले लिया है, और साइड वाले में देखो हल्का लाइट येलो कलर का वायर लिया हुआ है। तो जो भी लाइट कलर का वायर लेते हैं वो लगभग लगभग सिग्नल के लिए हम लोग ले लेते हैं ना। यहाँ पे जो रेड कलर का वायर लेते हैं, रेड कलर बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ है, अरे घर में भी देखा होगा रेड कलर का वायर लाइव वायर की तरह हम लोग ट्रीट करते हैं। तो जो जो रेड कलर का वायर है जिसपे पॉजिटिव लिखा है इसका इस्तेमाल करते हैं सप्लाई देने के लिए। ना याद रखना Servo Motor में पाँच वोल्ट तक की सप्लाई दी जाती है, जनरली Servo Motor जो मार्केट में अवेलेबल होती हैं पाँच वोल्ट पे चलती हैं। ना निगेटिव वायर जो है यहाँ पे जो निगेटिव जिस पे लिखा हुआ है ये वायर ज़्यादातर डार्क कलर का होता है, ठीक है। एक जनरल रूल ऑफ थंब बता दे रहा हूँ कि जो डार्क कलर का वायर होगा ये तुम्हारा न्यूट्रल और ग्राउंड कह सकते हैं। नाउ अगर हम बात करें कन्वेंशनल मोटर की, कन्वेंशनल मोटर में दो वायर होते थे, यहाँ तीन क्यों हैं? तो कन्वेंशनल मोटर के अंदर हमें जरूरत पड़ती थी केवल पॉजिटिव और निगेटिव की, यानी कि रेड और ब्लैक की, लेकिन यहाँ पे एक सिग्नल वायर की भी जरूरत पड़ रही है, इसीलिए यहाँ पे एक एक्स्ट्रा वायर दे रखा होता है। नाउ भाई कंट्रोलिंग की बात कर लेते हैं, बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो देखो controlling of servo motor, now इसको बड़ा ध्यान से समझना भाई, तीन वायर है यहाँ पे, ठीक है, तो एक हो गया सिग्नल के लिए और दो हो गए सप्लाई के लिए, ये हमें हमने पीछे सीखा था। नाउ ये सिग्नल वाला वायर है, ये जो देख रहे हो ना सिग्नल वाला वायर, ये कैसे काम करता है, यहाँ पे सिग्नल जाता है Servo Motor में, और वो कहाँ से जाता है, वो जाता है पीडब्ल्यूएम यानी कि पल्स विथ मॉड्यूलेशन सिग्नल जाता है। पल्स विथ मॉड्यूलेशन का मतलब क्या हुआ कि देखो पल्स की अगर हम बात करते हैं तो ये कुछ इस तरीके की पल्स होती है, this is what we called pulse, और ये कहलाती है विथ, ठीक है। अरे नीचे बनाया हुआ है यार मैंने, ये कहलाती है width, this is your width of the pulse. तो ये हो गई पल्स, और ये जो चौड़ाई देख रहे हो ना ये कहलाती है विथ ऑफ द पल्स, ठीक है। तो अब क्या होता है पल्स विथ, ये देखो दो वर्ड समझ में आ गए, पल्स का मतलब समझ में आ गया ऐसे ऐसे, विथ का मतलब ये जो तुमने बनाई है ना इसकी चौड़ाई। अब मॉड्यूलेशन का मतलब क्या होता है, मॉड्यूलेशन का मतलब अल्टरेशन करना, यानी कि चेंज करना। क्लियर हो गया यहाँ पे। तो हम लोग क्या करते हैं, Servo Motor को कंट्रोल करने के लिए पल्स विद मॉड्यूलेशन का इस्तेमाल करते हैं, यानी कि एक पल्स जिसकी हम क्या करते हैं, पल्स की जो विथ होती है उसको चेंज करते हैं। कभी ज़्यादा विथ की पल्स दे देंगे, ज़्यादा चौड़ी वाली पल्स देंगे, कभी कम चौड़ी पल्स देंगे। तो it modulates the length of the pulse to control the operation of servo motor. बड़ा ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यानी कि देखो अभी तक हमने दो, अभी तक हम सीखते आ रहे थे, रेटिंग सीखी, कलर सीखा, ये सब सीखा, अब धीरे धीरे वर्किंग की तरफ जा रहे हैं।
तो Servo Motor के अंदर क्या होता है, ये तीन वायर होते हैं, इसमें से जो लाइट कलर का वायर होता है वो मैंने भी बताया था सिग्नल के लिए होता है। तो सिग्नल कहाँ से आ रहा होता है, ये पल्स विद मॉड्यूलेटेड सिग्नल होता है। तो पल्स विद मॉड्यूलेशन का मतलब क्या हुआ, हम लोग क्या करते हैं, जो पल्स होती है उसकी विथ को चेंज करते हैं, कभी छोटी मतलब कम चौड़ी पल्स दे देंगे, कभी ज़्यादा ब्रॉड पल्स दे देंगे। तो विथ को चेंज करके हम लोग क्या करते हैं, इसके ऑपरेशन को, Servo Motor के ऑपरेशन को कंट्रोल करते हैं। ना ये कैसे करते हैं इसको समझ लेते हैं, बड़े ध्यान से समझना, पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। ना पल्स विद ऑपरेशन को जरा ध्यान से समझना, बड़ा स्टार मार्क कर लेना। तो होता क्या है, देखो होता यह है कि जो Servo Motor जो होती है वो ये एक्सपेक्ट करती है कि हर 20 मिली सेकेंड के अंदर एक पल्स उसके पास आएगी। ध्यान से समझना, यानी कि जो हम लोग Servo Motor की बात करते हैं वो इस तरीके से डिजाइन होती है, यानी कि उसके अंदर हर 20 मिली सेकेंड के अंदर हम एक पल्स को भेज रहे होते हैं, यानी कि हर 20 सेकंड के अंदर एक पल्स जा रही होती है। क्लियर हो गया यहाँ पे ना। 20 मिली सेकंड क्यों, ये लगभग 50 हर्ट्स होता है, ठीक है। तो यानी 50 हर्ट्स की, क्योंकि जनरली हम लोग इंडिया में रहते हैं और कोशिश करते हैं 50 हर्ट्स की सप्लाई हर जगह मेंटेन रखें, तो उसी तरीके जो Servo Motor डिजाइन होती है उसके अंदर भी हम लोग क्या करते हैं, 50 हर्ट्स की सप्लाई दे रहे होते हैं, यानी कि जो पल्स होती है उसकी जो पूरी साइकिल होती है वो 20 मिली सेकंड के अंदर खत्म हो जाती है। क्योंकि अगर, अच्छा ये कैसे आया 20 मिली सेकंड, तो भाई time period equal to one by F और यहाँ से वन बाई फिफ्टी करोगे तो लगभग लगभग वो 20 मिली सेकंड निकल के आ जाएगा। क्लियर हो गया, यहाँ पे करके देख सकते हैं आप लोग, आई भी समझ में आ रही होगी, इसको थोड़ा साफ कर देते हैं। तो होता क्या है कि जो Servo Motor होती है ना, ये जो हम लोग मोटर मार्केट से खरीद के लाए होते हैं, इसके अंदर क्या होता है, पल्स जा रही होती है, पल्स इस तरीके की। और ये जो पल्स होती है इसकी अगर हम बात करें यहाँ से स्टार्ट होगी यहाँ, तो ये जो विथ इसकी जो साइकिल होती है, एक साइकिल, वन साइकिल, ये वन साइकिल कितनी देर की होती है, ये होती है 20 मिली सेकेंड की एक साइकिल इस मोटर के अंदर हर जा रही होती है, हर 20 मिली सेकेंड में एक पल्स एक्सपेक्ट कर रही होती है। Now length of the pulse will determine how far the motor turns, बड़ा इंपॉर्टेंट। नाउ अब तुम जो पल्स की विथ है वो कितनी विथ की पल्स दे रहे हो वो डिसाइड करेगी कि मोटर तुम्हारी कितनी रोटेट हुई। क्लियर हो गया। यानी कि हमने क्या सीखा कि भाई हमने अब देखो अभी तक अगर मैं इसको एक स्टोरी की तरह समझाऊं तो मैंने क्या करा, डीसी मोटर एक मोटर लाया, कन्वेंशनल मोटर नहीं, Servo Motor ना। मैं चाहता हूं कि वो मोटर जो है वो हमारे कमांड को फॉलो करे, तभी तो Servo Motor होगी। तो कमांड को फॉलो कैसे करवा सकते हैं, तो इसके लिए हमने पल्स विथ मॉड्यूलेशन ऑपरेशन को ऑप्ट किया, यानी कि अपनाया। इसके अंदर हम लोग क्या करते हैं, हर 20 सेकंड के बाद, 20 मिली सेकंड के बाद एक पल्स भेज रहे हैं हम लोग, ठीक है। और वो पल्स की जो विथ होगी यानी कि चौड़ाई, यानी कि यहाँ पे देखो मार्क कर रखी है, जो पल्स की विथ होगी ये डिसाइड करेगी कि कितना तुम्हारा मोटर रोटेट करेगी। ना ये कैसे, तो भाई इसके लिए देखो पल्स की जो विथ है, तो इसको बड़ा ध्यान से समझना, ये पल्स है, ये तुम्हारी this is your one pulse, ये वन साइकिल है पल्स की। तो देखो ये जितनी देर ऊपर दिख रही है ना, ये पीरियड हो गया ऑन का पीरियड, और जितनी देर ये नीचे दिख रही है this is your off period. I hope समझ में आ रहा होगा। तो ये तुम्हारा हो गया ऑन पीरियड, हाई जो टाइम है, और ये हो गया ऑफ पीरियड। नाउ जितनी ज़्यादा देर जितनी बड़ी पल्स की विथ होगी, जितनी बड़ी पल्स की विथ होगी उतनी ज़्यादा देर मोटर ऑन रहेगी, और जितनी ज़्यादा देर मोटर ऑन रहेगी उतनी ज़्यादा देर घूमेगी, सीधी सी बात है, ठीक है, बात समझ में आ रही। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, हम लोग इस ऑन पीरियड को अगर कंट्रोल कर लें तो हम जो तुम्हारी Servo Motor है उसकी टर्न्स की एंगल को कैलकुलेट कर सकते हैं। हम ये कैलकुलेट कर सकते हैं कि मोटर कितनी देर कहाँ तक पहुंचेगी, कितने एंगल तक घूमेगी। क्लियर हो गया यहाँ पे। तो larger the on period larger the angular rotation. Clear हो रहा है, सीधी सी बात है। फॉर एग्जांपल इसको बड़े ध्यान से समझना, मान के चलते हैं यहाँ पे हमारा ये है पर्टिकुलर, ये मान लेते हैं एक हमने इसकी शाफ्ट से एक ये एंगल जोड़ रखा है, ठीक है, ब्लेड जोड़ दिया है। अब ये जीरो डिग्री पर है, हमने क्या करा, एक पल्स दी, अब देखो इतनी देर तक दी, तो जब जितनी देर ऑन पीरियड ये पल्स विथ है इतनी देर मोटर ऑन रहेगी। अब मोटर को यानी कि यहाँ पे, यहाँ से इस पर्टिकुलर टाइम से ऑन हो जाएगी और यहाँ पे जाके ऑफ हो जाएगी। क्लियर हो रहा है, इतनी देर ऑन रहेगी। तो जैसी तुम इसको, जैसी ये वाली पल्स पहुंचेगी तो यहाँ से मोटर ऑन होगी, ऑन होते ही मोटर क्या होगी, इधर घूमने लग जाएगी। जब तक ये घूम के यहाँ तक आएगी ऑफ पीरियड आ गया, तुरंत ही यहाँ पे जाके ये रुक जाएगी। तो अब ये शाफ्ट जो पीछे था ये घूम के यहाँ पे पहुंच जाएगा। तो ऑन पीरियड हम लोग अगर कंट्रोल कर लें, पल्स विथ मॉड्यूलेशन में क्या होता है, बेसिकली पल्स की विथ को कंट्रोल करते हैं ना। पल्स की विथ क्या बताती है, पल्स की विथ बताती है कितनी देर तक ऑन रहेगी कोई भी मोटर। तो ये क्या है, ऑन पीरियड को हम कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं। तो basically pulse width modulated operation में, यानी कि पीडब्ल्यूएम ऑपरेशन जो है, इसके अंदर हम लोग कर क्या रहे हैं, पीडब्ल्यूएम के अंदर, पीडब्ल्यूएम के अंदर हम लोग ऑन पीरियड को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं मोटर के। बहुत इंपॉर्टेंट, बड़ा डिटेल में डिस्कस कर रहा हूँ। देखो मैं कभी भी कोशिश ये नहीं करता कि मैं आपको ऊपर ऊपर से ले जाऊँ, क्योंकि यार उसके लिए बहुत सारी वीडियोस ऑलरेडी अपलोडेड हैं। अगर आपको केवल ये पास होने के लिए पढ़ना है, केवल आपको अगर ये देखना है कि बस हमारा एक बार टॉपिक कवर हो जाए, तो ये कोई फ़ायदा नहीं है। मेरा पूरा कोशिश रहती है कि मैं आपको कॉन्सेप्ट को पूरा डिटेल में बता सकूँ, तो इसीलिए कभी कभी लेक्चर लंबा भी हो जाता है, टाइम भी लगता है और थोड़ा डिले से अपलोड भी कर पाता हूँ, पर क्वालिटी के साथ कंप्रोमाइज़ नहीं होना चाहिए। खैर, तो पल्स विथ मॉड्यूलेटेड ऑपरेशन समझ में आ रहा होगा। तो पल्स विथ मॉड्यूलेटेड ऑपरेशन में हम लोग करते क्या हैं, बेसिकली ऑन पीरियड को कंट्रोल करते हैं। ये ऑपरेशन इन्वर्टर में भी इस्तेमाल करते हैं। इवन अगर आपने पावर इलेक्ट्रॉनिक्स पढ़ी होगी तो वहाँ पे पीडब्ल्यूएम बहुत फेमस है, तो वहाँ पे भी इन्वर्टर कितनी देर ऑन रहेगा, इन्वर्टर का स्विच, वो कौन डिसाइड करता है, वो पीडब्ल्यूएम ऑपरेशन से डिसाइड होता है। तो पीडब्ल्यूएम कंट्रोलर की मदद से हम लोग क्या करते हैं कि मोटर कितनी देर ऑन रहने वाली इस पीरियड को कंट्रोल करते हैं by controlling the pulse width. Now अब देखो यहाँ पे बड़ा इंटरेस्टिंग डायग्राम है, इसको बड़े डायग्राम से समझना बहुत आसान से समझ में आ जाएगा। कलर चेंज कर लेते हैं यार, थोड़ा सा रेड ले लेते हैं, ठीक है। अब देखो पचास हर्ट्ज, पचास हर्ट्ज का मतलब बीस मिली सेकेंड ये लिखा हुआ है, ठीक है। अब जब तुम इतनी जरा सी देर के लिए दोगे यार, कोई मोटर रोटेट नहीं करेगी, जीरो डिग्री पर रहेगी, ठीक है। ये क्या है, ये जो हम एक साइकिल यहाँ पे कंप्लीट हो रही है, ये बिल्कुल ना के बराबर है यार। इतने में जब तक करंट पहुंचा तब तक तुमने सप्लाई बंद कर दी, ठीक है। तो मोटर तुम्हारी रोटेट नहीं करेगी, ओके, कुछ नहीं होगा यहाँ पे, तो जीरो डिग्री पे ही रहेगी। यानी कि अगर हम क्या करते हैं, एक मिली सेकेंड, बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ है, अगर हमारा जो विथ है, यानी कि जो पल्स की जो विथ है, पल्स विथ, पल्स विथ समझ याद हो गया, अब तो समझ में आ गया होगा। ये हो गई पल्स और ये इसकी विथ हो गई। तो पल्स की विथ अगर ये एक मिली सेकेंड की है तो मोटर कुछ नहीं रोटेट करेगी, जीरो डिग्री पर ही बनी रहेगी। क्लियर हो गया। वहीं पे अगर मैं इस विथ को चेंज करके क्या करूं, 1.5 मिली सेकेंड की कर दूं, यानी कि आप कर क्या रहे हो, बहुत ध्यान से समझना। इसका मतलब तुम क्या कर रहे हो, बटन अगर एक इंसान इतनी जल्दी कर पाए तो वो इंसान क्या कर रहा है, एक मिली जीरो मिली सेकेंड पे, यानी कि तुम बटन ऑन कर रहे हो मोटर का और 1.5 मिली सेकेंड के बाद तुम बटन को ऑफ कर दे रहे हो, ठीक है। यानी कि यहाँ पे तुमने स्विच ऑन करा और यहाँ पे स्विच तुमने ऑफ कर दिया मोटर का। समझ में आ रहा है, ये बिल्कुल मतलब इसका यही है पल्स का, ठीक है। तो अगर तुम, अब तुमने क्या करा, टाइम पीरियड पहले तो तुम एक मिली सेकेंड में ही ऑन ऑफ कर दे रहे थे, यानी तुमने ऑन करा और एक मिली सेकेंड जैसे ही खत्म हुआ तुमने तुरंत ही ऑफ कर दिया, तो मोटर रिस्पॉन्ड ही नहीं कर पा रही थी उसे, उसने कहा अरे यार एकदम से मतलब ऑपरेट नहीं कर पाई। लेकिन अगर तुमने थोड़ा सा टाइम बढ़ाया, तुमने क्या कहा, तुमने कहा मतलब हमने ऑन करेंगे और डेढ़ मिली सेकेंड के बाद अब की मैं ऑफ करूंगा, तो इतने में क्या हुआ, क्योंकि तुमने क्या करा ऑन पीरियड बढ़ा दिया, तो पहले ऑन पीरियड देखो इतना सा था, अब की ऑन पीरियड तुमने काफी ज्यादा बढ़ा दिया, देखो इतनी देर तक ऑन रहने दिया, तो मोटर क्या होगी, फट से घूम के यहाँ पे आ जाएगी एकदम से, तो एकदम से घूम के यहाँ पे पहुंच जाएगी 90 डिग्री पे। तो this is 90 degree rotation, यानी कि अगर तुमने पल्स की विथ एक मिली सेकंड सेट कर दी 1.5, तो ऐसे में क्या होगा, मोटर को टाइम मिल जाएगा, ऑन टाइम बढ़ गया, ऑन टाइम बढ़ गया तो मोटर ज्यादा एंगल घूम जाएगी, 90 डिग्री आ जाएगी, ठीक है। अब तुमने क्या करा, अगली बार तुमने क्या करा, आपने कहा भाई ठीक है ये बात समझ में आ गई 1.5 वाली, अब की थोड़ी देर बाद ऑफ करूंगा और थोड़ी देर बाद ऑफ करूंगा, तो तुमने यहाँ पे क्या करा, यहाँ पे पल्स को ऑन करा और दो मिली सेकंड के बाद जाके तुमने पल्स को क्या करा, ऑफ करा। क्लियर हो रहा है, यहाँ पे दो या ढाई मिली सेकंड बाद तुमने पल्स को जाके ऑफ करा, ठीक है। तो जब तुमने ढाई मिली सेकंड बाद या दो मिली सेकंड बाद जाके तुमने ऑफ करा, तो ऐसे केस में क्या हुआ, मोटर, अब की मोटर क्या होगा, काफी देर तक ऑन रह गई, तो अब की क्या होगा, जीरो से फटाक से घूम के इतनी देर तक घूम के वो 180 डिग्री कवर कर लेगी। तो दो मिली सेकंड के अंदर मोटर जो है तुम्हारी वो 180 डिग्री कवर कर लेगी, ठीक है। तो यहां से तीन एंगल मिल गए, यानी कि अगर तुम चाहते हो तुम्हारी Servo Motor जहां पर है वहीं रहे, तो आपको जो पल्स देनी है वो एक मिली सेकंड की देनी है, यानी कि एक मिली सेकंड के अंदर तुम्हें स्विच को ऑन ऑफ कर देना है मोटर के। अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारी मोटर जो है वो 90 डिग्री रोटेट करे, तो आपको one milli second, one point five milli second तक जो है उसको सप्लाई को ऑन रहने देना है, स्विच ऑन, ठीक है। क्लियर हो गया यहाँ पे, यानी कि पल्स की जो विथ सेट करोगे वो कितनी करोगे, 1.5 मिली सेकेंड। और अगर वहीं तुम चाहते हो कि तुम्हारी जो Servo Motor है वो 180 डिग्री पर रोटेट कर जाए, तो ऐसे के लिए तुम्हें क्या करना पड़ेगा, 2 मिली सेकेंड तक के लिए ऑन रखनी पड़ेगी, यानी कि पल्स की जो विथ है उसे बढ़ाना पड़ेगा, 2 मिली सेकेंड करना पड़ेगा, ठीक है, इन 20 मिली सेकेंड साइकिल। देखो साइकिल सेम रही, यहाँ पे देखो ये भी 20 मिली सेकेंड की साइकिल है, ये भी 20 मिली सेकेंड की साइकिल है।
तो आई होप समझ में आ रहा हो किस तरीके से काम हो रहा है। तो ऐसा क्यों हो रहा है, देखो ये डायग्राम नेट पे पड़ा हुआ है, इजीली कोई भी वहां पे जाके देख सकता है, कहेगा हाँ भाई ठीक है, ये तो काम कैसे हो रहा है, मोटर कर क्यों रही है, नब्बे डिग्री क्यों घूम गई। अगर हमने पल्स की विड्थ का ऑन टाइम बढ़ा दिया तो मोटर नब्बे डिग्री क्यों घूम गई, हमने थोड़ा सा पल्स की विड्थ का टाइम और बढ़ाया तो मोटर एक सौ अस्सी डिग्री घूम गई, ऐसा क्यों? तो इसका आंसर इस लेक्चर में तुम्हें मैंने दिया है। ये इस वजह से हो रहा है क्योंकि पल्स की विड्थ बढ़ाने से हम ऑन पीरियड बढ़ा दे रहे हैं, और जब ऑन पीरियड बढ़ाओगे तो भाई मोटर जब ऑन ज़्यादा देर रहेगी तो ज़्यादा देर चलेगी, जब ज़्यादा देर चलेगी तो ज़्यादा एंगल कवर करेगी। तो I hope ये लेक्चर आपको समझ में आ गया होगा। नाउ कनेक्शन की बात कर लेते हैं। तो भाई देखो इस तरीके का आर्डिनो के साथ इसका बड़ा ही कॉमन एप्लीकेशन है यार, फाइनल ईयर के सब बच्चे प्रोजेक्ट में ये सब यूज़ करते हैं, बहुत कॉमन अब हो चुका है। फिर भी बता दे रहा हूँ मैं आपको इसमें कनेक्शन कहाँ क्या करना है, देख लेना अगर प्रोजेक्ट में जरूरत पड़े। This is your servo motor, तीन वायर, ये हो गया तुम्हारा सिग्नल के लिए, ठीक है, ये हो गया तुम्हारा लाइव वायर यानी कि पाँच वोल्ट की बैटरी के लिए, और ये हो गया डार्क वायर, ये मैंने बताया था ना ये किसके लिए होता है, ग्राउंड के लिए। तो देखो यहाँ पे लिखा हुआ है ग्राउंड, देखो डार्क वाला ये वायर तुमने ग्राउंड पे लगा देना है, पी जो लाल वाला वायर है ये पाँच वोल्ट पे कनेक्ट कर देना है, ठीक है, पाँच वोल्ट पे, क्लियर हो गया। और ये देखो नौ नंबर पे कनेक्ट करना है, सिग्नल वाला कहाँ कनेक्ट करना है, नौ नंबर पे, नौ नंबर के टर्मिनल पे कनेक्ट कर देना है। ये हो गया आर्डिनो का जो बोर्ड आता है मार्केट से, और ये आपकी मोटर जो होगी वो तैयार हो गई, कनेक्शन प्रॉपर इसके हो गए हैं, क्लियर हो गया। I hope समझ में आ रही होगी, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे इस लेक्चर को कंक्लूड करते हैं। I hope ये लेक्चर पसंद आया होगा। Now servomechanism क्या होता है इसको हम लोग सीखेंगे अगले लेक्चर में, प्लस कितने तरीके की servo motor मार्केट में अवेलेबल है और तुम्हें कौन सी जरूरत है, यानी तुम कौन सी मोटर यूज करोगे, इन सब चीज़ों का आंसर हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए धन्यवाद, आपने अपना कीमती समय दिया। इस लेक्चर को पसंद कर सकते हो, कोई डाउट है तो वो भी बता सकते हैं, कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें और अपना कीमती समय का इस्तेमाल करें और कुछ सीखते रहें। तब तक के लिए धन्यवाद।